हलो एव्रिवान आय हरमीद वेल्पम यू ओल ओन डावलू स्क्यूब्टेक चैनल आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि यूट्यूब पर किस तरह से आप कॉंटेंट अप्लोड कर सकते हैं यानि यूट्यूब पर किस तरह से आप अपनी वीडियो को पोस्ट कर सकते हैं क्योंकि जैसा मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया था कि ये वीडियो एक बेगिनर से लेकर एक अल्रेडी जो प्राक्टिस कर रहे हैं यूट्यूब पर सभी के लिए होने वाली है तो वीडियो अप्लोड करना मैं एकदम इनिशियल लेवल से बताने वाली हूँ जिससे कोई भी कन्फूजन ना रहे राइड अगर कुछ मेजर अपडेट होता है टाइम में मतब फ्यूचर में कोई भी चेंज आता है यूट्यूब में तो मैं इस वीडियो को भी अपडे प्लेइलिस्ट में उसमें मैं आपको बहुत सारी चीजें बताने वाली हूँ जिसमें वीडियो कैसे बनानी है क्या क्रियेटिविटी दिखानी है किस तरह से थामनेल बनाना है सारी चीजें मतलब यूट्यूब पर एक वीडियो देखने से लेकर एंड तक जब तक रेवि यूट्यूब पर हम आगे राइट तो यह तो आपका बेसिक जो विंडो होता है राइट जिससे आप अपना आपका चैनल का विंडो कह सकते हैं यह एक यूजर की तरह लेकिन सारे जो हमारे काम होना है ना मतलब जो हमारी वीडियो अपलोड होंगी वह यहां से जाकर यू लेकिन उससे क्या होता ना बहुत जादा confusion हो जाता तो इसलिए मैं इसका एक-एक step लेती जाओंगी एक-एक feature लेती जाओंगे और आपको explain करती जाओंगी हर एक वीडियो में राइट तो जिससे कोई भी confusion ना हो राइट तो यह हमारा normal dashboard आ गया है यहां पर आपकी जो लास window में यहां पर आपको या तो अगर आपके पास already कोई वीडियो है आप लाकर उसे ड्राइग कर सकते हैं यहां पर आपका जो यहां पर data है आपकी जो storage है वहां से भी आप ले सकते है राइट जैसे यह वाली एक वीडियो है मैं इसको आपको यूज करके दिखाने वाली हो यह फॉर्स वीडियो है राइट जो मेरा जो Pinterest का कोउस था उसकी यह फॉर्स वीडियो थी तो मैं वही आपको एक्जाम्पल यूज करके दिखा रही हूं अब देखिए यहां पर जो वीडियो का टाइटल आया वो टाइटल आगया जो मेरी फाइल का टाइटल था यानि ज को चेंज करेंगे टाइटल कैसा लिखना है क्या टाइटल होना चाहिए कौन से टाइटल से हमें अच्छी रैंकिंग मिलेगी इसके लिए next वीडियो लेकर आ रही हूं क्योंकि आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सिर्फ वीडियो अप्लोड कैसे करते हैं बागी सारी वॉल्ट में जो भी हमने चीज़ें पुट की हुए थी न वो सारी यहां पर आचुकी है राइट अब मैं इसको अपने एडिट कर सकती हूं अपने वीडियो के अप जैसे वीडियो मेरी थी तो दिखिए हमने यहां पर क्या लिखा हुआ है in this video I'm trying to explain about मैं क्या explain करने वाली हूँ about pinterest तो जो भी आपकी वीडियो है ना उसके बारे में आप लिख सकते हैं लेकिन कि अच्छा सा description कैसे लिखना है हर एक लिए वो सारी चीज़ें मैं आपको आने वाले वीडियो में बताऊंगी ठीक है तो मैंने यहां पर इसको थोड़ा से एडिट कर दिया यहां पर मेरे चानल का दूसरे चैनल का लेंक आगया उसके बादे काफी सारी चीज़ें इंफॉमेशन वगर यहां पर आ गई राइट तो यहां पर आप अपना टाइटल लिख सकते हैं जैसे मैं यहां पर एक टाइटल एक्जाम्पल के तौर पर लिख देती हूँ वैसे तुम आपको अच्छे से डीटेल में समझाने वाली हूँ कि बेसिकली टाइटल कैसे लिखना है क्या अच्छा टाइटल होना चाहिए आपकी प्रसेश होईगी अप्लोड होगी और फिर और थ् kicking लेकर अगर अपकी विडियो जो है अब यहां पर देख सकते हैं कि वीडियो जो है हमारी प्रसेश हो चुकी है अभी देखे यहां पर मैं स्क्रोल डाउन करती हूँ वाला उप्शन तो यहां पर यह हमारा थमनेल आ चुक है यहां पर यह कुछ लिठापर करता है इसरी विडियो का फेसलग से का है और एगLS चुका वो YouTube हमें अलरडी बना कर देता है डिफॉल्ट देता है लेकिन अगर आपने वेरिफाइब कर लिया है अपने अकाउंट को जिसकी में पहले वाली वीडियो में बात कर चुकी हूं कि अकाउंट को वेरिफाइब कराना जरूरी है अपने फोन नमबर से तो अगर वो अपने व ओप्शन आ रहा है वो आगे continue कर सकता है अब अनमें से भी चूस कर सकता हैं इनमें से चूस करेंगे और सीधा continue कर देंगे नहीं तो मैं यहां पर upload in search results, यानि वो आपको बताएगा कि अगर ये title की videos अगर और भी YouTube पर हैं, तो उनके thumbnails कैसे दिख रहे हैं, वो यहाँ पर आप जाकर search कर लेते हैं, ठीक है, तो यह हमारा thumbnail यहाँ पर हमने put कर दिया, उसके बाद में यहाँ पर आता है playlist की, क्या ऐसी playlist है, जिसमें आप इसको add करना चाहते हो, तो जैसे कि अगर Pinterest वाली complete course for beginners, यह हमारी playlist है, तो मैंने इस वाली playlist में मैं इसको select करना चाहते हूं, अगर आप इसको नहीं select करते हैं, तो किसी भी playlist में नहीं post होगा, बलकि एक अलग से individual video चली जाएगी, अब audience, अब यहाँ पर यह चीज आती है, वैसे तो हमने इसको no करा हुआ है, लेकिन आप इसको अपने recording कर सकते हो, इसके लिए मैं video बना चुकी हूँ, कि कौन सी kids के लिए हमें post करना है video या नहीं करना, right, so this video is set not for kids, तो इसके मैं यहाँ पर आपको दोनों के advantages, disadvantages, बता चुकी हूँ, कि अगर आप इसको yes click करते हो, तो क्या होगा, no click करते हो, तो क्या होगा, सारी चीज़ें हम बात कर चुके है, right, तो यहाँ पर आप इसको click कर सकते हो, after recording मैंने इसको no किया हुआ है, okay, so उसके बाद में, यहाँ पर यह चीज़ें paid promotion, paid promotion का मतलब क्या इस video में कोई promotion किया है, आपने किसी product का, जैसे कई बार जो vloggers होते हैं, या कुछ ऐसे influencers होते हैं, वो automatic chapters, right, कि अगर इस video के बाद में कोई ऐसा particular chapter start हो रहा है, तो automatically जो YouTube है, उसे दिखा देगा, तो आप इसको make sure कि आप इसको tick ही रखें, right, untick नहीं करें, यहाँ पर आ जाते हैं आपके tags, यह tags जो हैं, यह हमारे default में है, right, आप इसमें अपने जो और भी tags हैं, वो आप add कर सकते हो, जैसे मैं यहाँ पर put कर रही हूँ Pinterest, right, Pinterest app मैंने add कर दिया, उसके अलावा मैंने Pinterest marketing में यहाँ पर add कर देती हूँ, Pinterest marketing बस आपको यह लिख के और सिर्फ enter ही दबाना है, और जितने भी आपके जो tags हैं, वो अगर हिंदी में आपने वीडियो बनाई है, तो इसको हिंदी कर देना, नहीं तो English कर देना, right, तो आपके उपर है वो, जो भी आपकी language है, जिस भी language में आप वीडियो बना रहे हो, उसको यहाँ पर आप क्लिक कर सकते हो, right नेक्स डाता है हमारा captions, अब captions के बारे में बात कर चुकी हूँ, captions अगर ये वीडियो अल्रेडी कहीं प्रिमेर हो चुकी है, तो वो automatically caption certification यहाँ पर आ जाएगा, तो इसको हमने नन रखा है, right, because हमारा खुद का content है, उसके लाब recording date वगरे यह सब डालने की जरूरत नहीं है, आपको right, यह सारी चीज़ें नहीं इतनी जरूरी, जो main चीज़ें मैं आपको बता दी, अब यह है category, category को आप अच्छे से कर लो, क्योंकि कई बारना YouTube इसका use करके आपकी advertisements को strong करता है, तो अच्छी सी category जरूर होनी चाहिए, जो भी आपकी category है, education है, जैसे यह है, तो हमने इसको ऐसे tick कर लिया, okay, okay, जी, अब यहां पर comments और ratings हैं, तो इनके बारे मैं बात कर चुकी हूँ, तो हम यहां पर potentially inappropriate comments जो हैं, उनको review के लिए hold करना चाहेंगे, बाकि जो normal comments हैं, वो हमारी video पर show हो जाएंगे, right, ध्यान से check कर लाएं, कई लोग ऐसे होते हैं, जिनके disabled होते हैं comments, तो यहां पर यह settings ना बिगडी होई हो, check कर लीजेगा, और sort कैसे करेंगे हम video को, मत्तब video के जो comments हैं, उनको कैसे sort करेंगे, कि top से करेंगे, जो newest हैं, उनसे करेंगे, तो वो जैसा भी है, आप अपने according चेक कर सकते हो, right, चलिए जी, अब आ जाता है monetization पर, तो यह सारी जो चीजें है, monetization, on है, तो मैंने इसको on कर दिया, on करने के बाद में, इस सारी चीजें जो है, यहां पर आ चुकी है, जिन सब को आप टिक कर दीजे, वैसे यह default में भी हमने किया था, उसके बाद में add suitability है, तो यहां पर आप इसको अपनी language चेंज कर सकते हो, adult content है, तो यहां पर put कर सकते हो, violence है, यहां पर कुछ है, तो इस तरह की चीजें, आप यहां पर create कर सकते हो, तो इसमें से कुछ भी नहीं है, तो none of the above आप कर सकते हो, तो यह हो गया हमारा, अब जाते हैं, वीडियो elements पर, तो यहां पर पता रहा है कि submit rating, basically तो हम यहां पर submit rating कर देते हैं, यह YouTube का ही खुद का कुछ है, यह आपकी जो video है, वो basically उसको किस rating दोगे, तो video elements बाला पार्ट हो गया, right, subtitles, subtitles की अलग से video लेकर आउंगी, कि subtitles किस तरह से add कर सकते हो, अपने videos में, right, end screen लगानी है, add cards लगाने, इनके भी detail में वीडियो लाने वाली हो, right, उसके बाद में आपको checks करने हैं, कि कोई copyright issue तो नहीं है, कोई add suitability तो है, right, तो यह हमारे यहां पर checked है, यह जो checks वाला option है, यह अपने आप ही आजाएगा, random आपको कुछ करने की ज़ुरत नहीं है, चालिए जी, अब हम click करते है, next पर, next पर देखें, अब यहा देखेंगे, private अगर आप करते हो, तो जो आपका channel है, और जिन लोगों को आप choose करते हो, आपके channel का access करते हो, वही video देख पाएंगे, और public का मतलब है, हर किसी को देख पाएंगे, तो अगर आप direct upload करना चाहते हैं, यहां public कर दो, मैं इसको unlisted रखूंगी, right, because सिर्फ आपक हो रही है, जी कि उसके बाद में आपकी जो video है, वो इस तरह से यहां पर आज चुकी होगी, आप इसको जब भी आपको इसे public करना है, मतलब लोगों को show करना है, आपकी audience को show करना है, तो आप इसको public पर click करके और इस तरह से publish click कर देंगे, right, so वापिस से मैं इसको change कर देत इस video में हमने देखा कि किस तरह से आप video post कर सकते हो, कुछ important facts भी जाने, साथ ही जो छोड़ी छोड़ी चीज़ें रह गई है, कि end screen कैसे add करना है, tags कैसे add करना है, title कैसे लिखना है, description कैसे लिखना है, उन सभी के लिए video आ रही है, so make sure कि आप चैनल को subscribe कर लें, जिसे एक भी video miss ना हो, video में कुछ सीखा हो, तो like जरूर कर देना, कोई भी question हो, query हो, problem हारी हो video upload करने में, तो मुझे comment section में बताना, मैं एक ही video में आपके सारे questions का answer लेकर आऊंगी, thank you so much कर दो